हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको फ्रेंच फ्राइज बनाना बताने जा रही हूँ। इसे बनाने के लिए मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू ले रखे थे। अब हम इसे फ्रेंच फ्राइज़ के आकार में काट लेते हैं। बच्चे जब भी बाहर घूमने जाते हैं तो वो पिज़्ज़ा लें या बर्गर, उसके साथ फ्रेंच फ्राइज डिमांड ज़रूर होती है। आज हम आपको मार्केट में मिलने वाली फ्रेंच फ्राइज़ जो कि बिल्कुल क्रिस्पी होती है, आज हम आपको बिल्कुल वैसी ही फ्रेंच फ्राइज़ बनाना बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हम एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख देते हैं और तब तक हम एक बर्तन में पानी डाल करके कटे हुए आलू को डाल करके धो लेंगे। पानी में अब उबाल आ चुका है। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डाल लेते हैं और अच्छे से उबलने देते हैं। अब हम इसमें कटे हुए सारे आलू को इसमें डाल देंगे। आलू उबालते समय इस बात का ध्यान ज़रूर रखें कि हम आलू को ज़्यादा नहीं उबालेंगे, इसे सिर्फ दो से तीन मिनट तक ही उबालेंगे। इसे हम ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। पकाते समय इस बात का ध्यान रखें कि ये अधपका होना चाहिए, ना ही पूरी तरीके से पका और ना ही पूरी तरीके से कच्चा। फ्रेंच फ्राइज़ बनाते समय जब भी आप आलू को उबालें तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। इसे उबालते समय मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट से ज़्यादा न उबालें। आलू अब उबल चुके हैं। अब हम इन्हें एक छन्नी में निकाल लेंगे। निकाल करके इसे एक से दो मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देते हैं। आलू अब ठंडा हो चुका है। अब हम इसे एक बर्तन में रख लेंगे। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच नमक या नमक स्वाद के अनुसार लें। इसे बनाते समय हम कॉर्नफ्लोर का प्रयोग करेंगे। एक से दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल लेंगे इसमें हम और इसे अच्छे से हाथों की मदद से मिला लेते हैं। इसे हम हाथों की मदद से धीरे धीरे कर कर के अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब हम इसमें आधा चम्मच चिली फ्लेक्स मिला डाल करके अच्छे से इसे भी मिला लेंगे। इसे मिलाने के बाद अब हम पाँच से छः मिनट के लिए इसे सेट होने के लिए रख देंगे। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे और अब हम इस थोड़े थोड़े करके फ्राइज डाल लेते हैं।
इसे डालने के बाद तुरंत ना चलाएं, एक से दो मिनट इसे ना चलाएं। इसे डालने के बाद हम इसे एक से दो मिनट के बाद ही चलाते हैं। फ्रेंच फ्राइज़ को हम मीडियम फ्लेम पर ही तलेंगे। इसका फ्लेम लो टू मीडियम रखते हैं। इसे हम दोनों तरफ से उलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसे तलने में पाँच से छः मिनट का समय लगेगा। इसे हम तलते समय लो टू मीडियम फ्लेम ही रखेंगे। अब ये तल चुका है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम बाकी के भी फ्रेंच फ्राइज फ्राई कर लेते हैं। इसी प्रकार से हम सभी फ्रेंच फ्राइज़ को फ्राई कर लेते हैं। इस तरह से आप घर पर बहुत ही क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज़ बना सकते हैं। अब हम इसमें चिली फ्लेक्स और नमक डाल लेते हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी? पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करें। Thank you.